हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम लेसन ट्वेल्व the swing पढ़ेंगे, जो कि एक पोयम है। Swing मतलब क्या होता है? झूला। आप सबको पता है गार्डन में आप Swing Swing करते हो, झूले पे बैठ के झूलते हो। तो इस पोयम को पोएट रॉबर्ट लुइस स्टीवेंसन ने लिखा है और उसमें उन्होंने बताया इस पोएम में कि जब वो बच्चे थे और आपकी तरह झूला झूलते थे तो उनको कैसा फील होता था, क्या एक्सपीरियंस था, किस तरह का लगता था मन में, वो सब चीज़ें उन्होंने इस पोएम में डिस्क्राइब की हैं। तो आइए अब इस पोएम को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। How do you like to go up in the swing, up in the air so blue? Oh I do think it the pleasantest thing ever I a child can do. तो इन चार लाइनों में पोएट बोल रहे हैं कि आपको how do you like, तुम्हें कैसा लगता है जब तुम Swing वाले झूले में जब ऊपर की तरफ जाते हो, up in the air so blue, कैसा लगता है जब हम हवा में, जब झूला ऊपर की साइड जाता है तो हमें हवा इतनी सब कुछ आसमान नीला नीला दिखाई देता है। Oh I don't, I do think it the pleasantest thing, pleasantest मतलब सबसे सुंदर, सबसे अच्छी चीज़ उनको लगती है ये झूले में जब वो ऊपर की तरफ जाते हैं, जो कि एक बच्चा हमेशा करता है, झूला झूलता है, बहुत ऊंचा ऊंचा झूलता है, तो वो ऊपर जाते हैं तो उनको बहुत ही अच्छा लगता है। Up in the air and over the world till I can see so wide, rivers and trees and cattle and all over the countryside. तो इन चार लाइन में पोएट उसी के बारे में एक्सप्लेन कर रहे हैं। जब हम झूला झूलते हुए हवा में ऊपर की तरफ जाते हैं तो क्या होता है, जो साइड की दीवारें होती हैं हम उससे भी ऊपर निकल जाते हैं और हम उतनी दूर तक, दूर दूर तक देख सकते हैं। वाइड मतलब और ज़्यादा जगह में देख सकते हैं। क्या क्या चीज़ें देखते हैं हम, नदियाँ देखते हैं, पेड़ देखते हैं और कैटल मतलब जो जानवर होते हैं आसपास, वो सब चीज़ें देखते हैं। अपने कंट्री साइड मतलब अपने जो प्लेस है जहाँ पर हम रह रहे हैं गांव के, उसके बाहर ऊपर की मतलब सब चीज़ें हम देखते हैं जब हम ऊपर की साइड जाते हैं। Till I look down on the garden green, down on the roof so brown, up in the air I go flying again, up in the air and down. तो इन लाइंस में पोएट क्या बोल रहे हैं, पोएट बोल रहे हैं टिल I look down. जैसे क्या होता है झूले में जब ऊपर जाते हैं फिर उसके बाद तुरंत नीचे की तरफ आने लगते हैं, तो वो कह रहे हैं जब मैं नीचे की तरफ ऊपर जाके जब नीचे की तरफ देखता हूँ, I look down, तो मैं क्या देखता हूँ, गार्डन ग्रीन मतलब नीचे हरा हरा सब पूरा गार्डन। जब वो हवा में ऊपर जाता है, ऊपर से जब नीचे की तरफ देखते हैं तो उसको लगता है कि पूरा हरा हरा जो बगीचा है, गार्डन है, वो बहुत ही सुंदर लगता है। And down on the roof so brown, और देखता है कि छत की दीवार जो है वो भी ब्राउन कलर की है। Up air, up in the air I go flying again, और फिर इस तरह से वो बार बार झूले में नीचे की तरफ आते हैं, फिर ऊपर जाते हैं, फिर नीचे आते हैं, फिर ऊपर जाते हैं। तो इस तरह से वो हवा में अप डाउन झूले को करते रहते हैं, Swing करते हैं और उसको इंजॉय करते हैं। तो यहाँ पर बच्चों आपने देखा किस तरह से ये बहुत ही इंटरटेनमेंट होता है। जब बच्चा जब कोई झूला झूलता है Swing पे तो वो ऊपर जाके नीचे आके ऊपर बहुत हवा लगती है, ऊपर से हम दूर दूर तक की चीज़ें देख पाते हैं जब हम हाइट पे पहुँच जाते हैं, और ऊपर से जाके हम जब नीचे की तरफ देखते हैं तो वो भी नज़ारा हमें बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। तो यहाँ इस तरह से पोएट ने अपने एक्सप्रेशन व्यक्त किए हैं कि जैसे जिससे आप लोग भी इस चीज़ के बारे में सोचें और उसको ऑब्जर्व करें जब आप झूला झूलते हैं। अब हम इसका थोड़ा सा एक्सरसाइज पार्ट करते हैं बच्चों। फर्स्ट पार्ट में करेक्ट ऑप्शन को हमें टिक करना है। तो the poet thinks that going up in the air is the pleasantest thing. The colour of the roof is brown. छत का कलर कैसा है? Brown. What do you think this poem is about? ये पोएम किसके बारे में है? ये पोएम है the fun of going up and down in swing. जब हम झूले में ऊपर और नीचे आते हैं उसमें जो मज़ा आता है उसके बारे में इस पोएम में एक्सप्लेन किया है पोएट ने। तो I hope आपको समझ में आई होगी पोएम। Thank you.